Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज फिर लेकर आई हूँ किचन के बहुत ही यूजफुल टिप्स। तो छोटे छोटे jugaadu tips है जो आपको काफ़ी पसंद आएँगे। तो फ्रेंड्स, देख लेते हैं इन टिप्स को और अपने किचन और घर का काम आसान कर लेते हैं। तो टिप नंबर वन है फ्रेंड, देखिए हाजमोला की शीशी घर में रखते हैं और ये बच्चों को तो काफ़ी पसंद आती है और बच्चे अक्सर इसको खोलते हैं और खाते रहते हैं। बच्चे बड़े सभी ये डाइजेशन के लिए खाते हैं घर में। अगर आप भी इस तरह की शीशी लाते हैं तो देखिए क्या होता है, इसको हम खोलते हैं तो ये बहुत जल्दी से सीलन पकड़ लेती है। अक्सर इसमें जो होता है ना, ये चिपक जाती है आपस में और गीली गीली सी हो जाती है। तो उसके लिए क्या करें, एक फॉइल का टुकड़ा लीजिए और इस तरह से उसको फोल्ड कर लीजिए और ऊपर से ढक्कन के ऊपर इसे लगा के रखेंगे तो हमारी जो हाजमोला है वो बिल्कुल भी सीलन नहीं पकड़ेगी और काफ़ी लंबे समय तक फ्रेश रहेगी। इस तरह से रखेंगे तो हमारी हाजमोला बिल्कुल भी कभी भी ख़राब नहीं होगी। देखिए इस तरह से टाइट से बंद कर दीजिए और एक्स्ट्रा फॉयल हटा दीजिए। तो इस तरह रख लीजिए और इसको लंबे समय तक यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप फ्रेंड, देखिए जब भी बटर लाते हैं घर में तो इस तरह का बड़ा पैक अगर लाते हैं तो इसको क्या करते हैं, हम फ्रीजर में रखते हैं और इसको निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आपको ज़रूरत हो इसकी तो आप क्या करें, इस तरह का ग्रेटर ले लीजिए जो अदरक वाला होता है ना, ये सभी के घर में आसानी से मिल जाता है। तो इस तरह से देखिए जैसे मैं निकाली इस तरह से निकालिए तो हमारा जो बटर है आसानी से निकल जाएगा और ख़राब भी नहीं होगा, क्योंकि हमें कट करना पड़ता है और इधर उधर से कट करते हैं तो ये बेकार भी हो जाता है। तो इस तरह से निकाल लीजिए, जितना भी आपको बटर की ज़रूरत हो ब्रेड वगैरह पे भी आसानी से लग जाएगा। तो देखिए बहुत ही अच्छी सी टिप्स है ये, जब भी आपको बटर की ज़रूरत है इस तरह निकाल सकते हो और फ्रीजर में भी रखिए फिर भी आसानी से इस तरह से निकल जाएगा। तो नेक्स्ट टिप भी देख लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि नींबू की ज़रूरत पड़ती है, तो इस तरह से नींबू को पहले तो घिस लीजिए, थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाए। इससे क्या होता है कि जूस ज़्यादा निकलता है। कभी किसी चीज़ में हमें एक दो बूंद नींबू की ज़रूरत होती है और हमें क्या होता है कि पूरा नींबू कट करना पड़ता है। तो उसी के लिए एक बहुत बढ़िया सी टिप्स लेके आई हूँ। आप क्या करें, इस तरह पहले तो इसको थोड़ा सा रगड़ दीजिए ज़मीन पर। तो इस तरह से करने के बाद क्या होगा, ये सॉफ्ट हो जाएगा और जूस भी ज़्यादा निकलेगा। अब क्या करेंगे, इसको कट करे बगैर ही हम इसका जूस निकालेंगे। तो इस तरह से टूथपिक लीजिए। जब कभी आपको एक दो बूंद ही हमें कभी-कभी ज़रूरत होती है नींबू की, तो इस तरह आप कर लीजिए और इसको फिर एक दो बूंद डाल लीजिए। तो इस तरह से नींबू कट भी नहीं होगा और हमारा नींबू ख़राब भी नहीं होगा। इस तरह से इसमें आराम से निकल आएगा नींबू का रस। जब कभी हम शादी वगैरह में जाते हैं तो सबसे प्रॉब्लम हमारी ये होती है कि हम चूड़ियों को कैसे रख के लेके जाए। तो इसके लिए मैंने आपको पहले भी एक दो टिप्स दी है, लेकिन आज फिर एक नई टिप्स लेकर आई हूँ। तो आप क्या करें, जो हमारी पुरानी सॉक्स होती है या कोई नई सॉक्स भी ले सकते हैं, उनके अंदर इस तरह से देखिए चूड़ियों को रख लीजिए। इस तरह से रखने से क्या होगा, चूड़ी एक तो हमारी टूटेगी नहीं और ये जो स्क्रैच वगैरह पड़ती है, जो चमकीली होती है, वो हट जाती है इसकी, वो भी नहीं हटेगी। और देखिए बहुत बढ़िया से आराम से इसे कपड़ों के बीच में रख के लेके भी जा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड, जितनी भी चूड़ी आपको लेके जानी है इस तरह से रख लीजिए। बहुत बढ़िया सी टिप्स है, आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं।
अगर बहुत ज़्यादा स्किन ड्राई हो रही है, क्योंकि सर्दी होती है या मौसम चेंज होता है तो उसके वजह से बहुत ज़्यादा स्किन ड्राई होती है। तो आप देखिए विटामिन ई का कैप्सूल लीजिए और इसको देखिए कट कैसे करेंगे। पिन वगैरह नहीं डालनी है, जो सेफ्टी पिन होती है उससे इसमें काफ़ी जेल रह जाता है। तो आप हमेशा इसको ऊपर से थोड़ा सा कैंची से कट करेंगे तो इसका पूरा जेल बाहर आ जाता है। इस तरह से कट करना है और अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे तो सारा जेल निकल जाएगा इस तरह कट करने से। तो जेल ले लेना है, पूरा निकाल लिया है मैंने ये। अब हम लेंगे एलोवेरा जेल। तो आप फ्रेश भी ले सकते हैं जो घर में उगाया हुआ है, या फिर बाहर का भी ले सकते हैं। मैंने एक चम्मच लिया है एलोवेरा जेल और विटामिन ई का एक कैप्सूल लिया है और ये लिया है थोड़ा सा नारियल का तेल। तो ये जमा हुआ था, मैंने ऐसे ही ले लिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे तो ये हमारी बहुत ही अच्छी नाइट क्रीम बन जाती है फ्री में ही घर पर। बहुत ही कुछ सामान नहीं इसमें हमें डालना है और इस तरह से आप इसको बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं। नॉर्मल जगह पे कहीं पे भी रख दीजिए। तो इसको आप रात में लगा के सोइए और सुबह इसको वॉश कीजिए तो जो हमारी ड्राइनेस है फेस की वो पूरी दूर हो जाएगी। घर में ये काम आप कर सकते हैं। तो बिना पार्लर जाए ये घर में ही देखिए कितना खर्चा आपका बचने वाला है। इस तरह से कर लीजिए और हाथों वगैरह पे भी इसको लगा सकते हैं। नेक्स्ट ही फ्रेंड देखिए होता क्या है, मटर की जब भी हम कुछ बनाते तो मटर का अक्सर कलर चेंज हो जाता है। तो उसमें क्या करें आप, जब भी मटर निकालें उसके बाद आप मटर को नॉर्मल पानी में डाल लीजिए, थोड़ा सा ठंडा भी चलेगा और इसमें थोड़ा सा नमक डाल के इसको 10 मिनट रख दीजिए। तो आप इसके बाद कुछ भी बनाएंगे जिसमें भी मटर आपको डालनी है तो मटर का कलर चेंज नहीं होगा, कलर इनका मेंटेन रहेगा। तो इस तरह जब भी बनाएं आप इस तरह एक बार कर लीजिए, फिर इसका कुछ भी बनाइए। नेक्स्ट ही फ्रेंड होता क्या है, देखिए जब भी हम केक वगैरह लाते तो इस तरह की सीट हमारे घर में ज़रूर आती है और हम क्या करते हैं इसको बस केक ख़त्म हुआ और इस फेंक देते हैं। तो आज इसका ही बहुत बढ़िया सा यूज़ करेंगे। तो इस तरह मैंने देखिए केक हटा दिया और इसको साफ़ कर लिया है। अब जो साइड में इसमें पार्ट बना था वो भी कट कर दिया और बीच में एक सर्कल बना लीजिए इस तरह से और इसको सेफ्टी से कट कर लीजिए। तो मैंने देखिए चाकू की हेल्प से ही इसको कर लिया है, आप चाहे तो कटर वगैरह से इसको कट कर लीजिए। तो कट कर लिया है फ्रेंड्स मैंने। कट करने के बाद थोड़ी सी फिनिशिंग दे दीजिए। अब होता क्या है कि देखिए इस तरह के इमाम दस्ता हमारे पास होता है, तो ये बड़ा है मेरे पास, जो कूटनी होती है इसमें इसको लगा के हम कूटेंगे तो बिल्कुल भी इसके जो अंदर से सारा बाहर गिरने लगता है। जब भी हम इसमें कुछ कूटते हैं, तो मैं बाजरा कूट रही थी तो सारा बाहर आ रहा था। तो इस तरह इसका ढक्कन बन जाएगा और जो रात में कीड़े वगैरह घूमते हैं इसी के ऊपर इसको लगा छोड़ दीजिए और फिर यह आराम से रखा भी रहेगा। तो इस तरह सामान भी बाहर नहीं आएगा और ये साफ़ भी रहेगा। तो इस तरह से इसका कवर बना के रख लीजिए। अगर आपके पास इस तरह का नहीं है और छोटा यूज़ करते हैं किचन में आप, पत्थर वाले जो आते हैं, तो उसमें भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं।
मेरे पास देखिए इस तरह का छोटा भी है, ये कूटनी जो होती है ओखली, इस पे भी इसको लगा सकते हैं और बड़ी वाली पे भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से बना के रख लीजिए इस ढक्कन को, क्योंकि हम इसका यूज़ करते ही नहीं है, फेंक देते हैं और दोनों पे ही अच्छे से सेट हो रहा है। तो आप दोनों पे इसको यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। एक बार इसको बना के रख लीजिए और महीने भर की आपकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। कुछ भी कूटेंगे बाहर भी नहीं आएगा और ये ढका रखा भी रहेगा कि रात में भी ये कवर करके रख दीजिए और निश्चिंत रहिए, ये बिल्कुल सेफ़ रहेगा। तो फ्रेंड्स, आपको एक भी टिप्स पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करे बगैर नहीं जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.